नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel government job preparation पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करते हैं कुछ ऐसी महत्वपूर्ण खबरों के बारे में जो विभिन्न समाचार पत्रों में प्रकाशित की जाती हैं और स्टूडेंट लाइफ के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहती हैं। तो चलिए देखते हैं आज की कुछ ऐसी ही महत्वपूर्ण खबरें। तो दोस्तों, यहाँ पर जो पहली न्यूज़ निकल कर आ रही वह है उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ सिपाही भर्ती परीक्षा का रिजल्ट मार्च के अंत तक। तो चलिए देख लेते हैं यहाँ पर पूरी खबर क्या है। इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस सिपाही भर्ती प्रक्रिया पूरी होने के बाद यूपी पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड ने उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ पदों का परिणाम मार्च अंत तक जारी करने की कयावत शुरू कर दी है। भर्ती बोर्ड के अध्यक्ष राजकुमार विश्वकर्मा ने बताया कि लिखित परीक्षा का परिणाम 28 फरवरी तक जारी कर दिया जाएगा। जी हाँ, यहाँ पर बात की जा रही है लिखित परीक्षा के परिणाम की, जो कि यहाँ पर 28 फरवरी तक जारी किए जाने की बात की जा रही है। इसकी ऑफलाइन लिखित परीक्षा 27 और 28 जनवरी को हुई थी। उन्होंने बताया कि मार्च के पहले व दूसरे हफ्ते में दस्तावेजों की स्क्रूटनी व शारीरिक मानक परीक्षण कराया जाएगा। फिर दौड़ के बाद मार्च अंत तक अंतिम परिणाम यहाँ पर जारी कर दिए जाएंगे। आप यहाँ पर पूरी जानकारी देख सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या क्या है, नागरिक पुलिस के लिए कितने पद थे, पीएससी के कितने हैं, विज्ञापन जो है 16 नवंबर दो हज़ार अठारह को आया था, लिखित परीक्षा पर सत्ताईस और अट्ठाईस जनवरी को हुई और अभ्यर्थी यहाँ पर उन्नीस लाख इसमें से पचासी हज़ार पचासी फीसदी हुए थे शामिल। ठीक है, तो इस प्रकार से यहाँ पर पूरी जानकारी आपको देख दी जा रही है, देख सकते हैं आप। भर्ती बोर्ड के अध्यक्ष के अनुसार उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ पदों की भर्ती अक्टूबर दो हज़ार अठारह में निकली थी। रिकॉर्ड छः माह में ही परिणाम कर परिणाम जारी कर डीजीपी मुख्यालय को चयनितों की सूची सौंप दी जाएगी। इकतालीस हज़ार पाँच सौ सिपाही भर्ती की प्रक्रिया तेरह माह में पूरी हुई थी। अभ्य अध्यक्ष की माने तो भर्ती बोर्ड के ग्यारह वर्ष के कार्यकाल में इतने कम समय में कोई बड़ी भर्ती प्रक्रिया पूरी नहीं हुई है। ठीक है, अगली दोस्तों यहाँ पर जो खबर निकल कर आ रही वह है पुलिस में होगी नौकरियों की बहार। तो चलिए देख लेते हैं यहाँ पर कौन कौन सी भाई नौकरियों की यहाँ पर बहार होने वाली है पुलिस में। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि क्लर्क, अकाउंटेंट व ऑफिस असिस्टेंट के पदों पर जल्द मांगे जाएंगे ऑनलाइन आवेदन। रिक्त पदों को इकट्ठा हो रहा डाटा परीक्षा कराने के लिए एजेंसी जो है चयन की प्रक्रिया शुरू। ठीक है, तो देख लेते हैं कांस्टेबल व दरोगा के पदों पर भर्ती प्रक्रिया पूर्ण करने के साथ ही अब यूपी पुलिस में क्लेरिकल स्टाफ की भर्ती की कवायद शुरू कर दी गई है। जल्द ही क्लर्क, अकाउंट व ऑफिस असिस्टेंट के पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन मांगे जाएंगे। इसके लिए पूरे प्रदेश में रिक्त पदों का डाटा इकट्ठा किया जा रहा है। साथ ही परीक्षा आयोजित कराने के लिए एजेंसी की प्रक्रिया भी शुरू कर दी गई है। ठीक है, तो यहाँ पर आप पूरी जानकारी देख सकते हैं। अगली दोस्तों यहाँ पर जो न्यूज़ निकल कर आ रही है वह है कांस्टेबल भर्ती प्रक्रिया टॉप गियर में। तो देख लेते हैं ये न्यूज़ का है। यहाँ पर पुलिस कांस्टेबल भर्ती प्रक्रिया के इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस पदों पर आयोजित परीक्षा का रिजल्ट जारी करने के बाद अब उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ कांस्टेबल की पदों की प्रक्रिया ने स्पीड पकड़ ली है। बताया गया है कि लिखित परीक्षा की मार्कशीट तैयार कर ली गई है और जल्द ही कट ऑफ लिस्ट जारी कर डॉक्यूमेंट परीक्षण व शारीरिक दक्षता परीक्षण के लिए अभ्यर्थियों को बुलाया बुलावा भेजा जाएगा। ठीक है, यूपी पुलिस के इकतीस हज़ार तीन सौ साठ पुलिस कांस्टेबल व अट्ठारह हज़ार दो सौ आठ पीएससी कांस्टेबल यानी कुल उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ कांस्टेबल के पदों के लिए 16 नवंबर को विज्ञापन जारी किया गया था। 19 नवंबर से इन इन पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन मांगे गए थे, जिस पर 19 लाख के करीब अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। आवेदन प्रक्रिया पूरी होने के बाद बीती सत्ताईस और अट्ठाईस जनवरी को प्रदेश के विभिन्न जिलों में ऑनलाइन सॉरी ऑफलाइन परीक्षा आयोजित कराई गई। बताया गया कि अभ्यर्थियों की मार्कशीट भी तैयार कर ली गई है। फरवरी के अंतिम सप्ताह में इन पदों के लिए कट ऑफ लिस्ट जारी कर दी जाएगी। इसके तहत कुल पदों का डेढ़ गुना अभ्यर्थी को डॉक्यूमेंट परीक्षण और शारीरिक दक्षता परीक्षण के लिए बुलाया जाएगा। बताया गया कि इस प्रक्रिया को जल्द से जल्द पूरा कर अप्रैल के प्रथम सप्ताह में अंतिम रिजल्ट जारी करने की पूरी यहाँ पर योजना है। ठीक है, अगला है यहाँ पर जेल वार्डर और फायरमैन के पदों पर आवेदन की अवधि तीसरी बार बढ़ी। तो देख लेते हैं, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती प्रोन्नति बोर्ड ने कारागार में जेल वार्डर और आरक्षी घुड़सवार और फायरमैन के विभिन्न पदों के लिए आवेदन की अवधि एक बार फिर बढ़ा दी गई है। ऐसा इसलिए किया गया है कि अधिक से अधिक अभ्यर्थी इसमें हिस्सा ले सकें। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती प्रोन्नति बोर्ड की ओर से जारी विज्ञप्ति में बताया गया है कि इन पदों के आवेदन के लिए 18 जनवरी 2019 में 9 फरवरी 2019 तक का समय दिया गया था, लेकिन शुरुआत में आवेदन करने में आ रही कठिनाइयों को देखते हुए पहले अंतिम तिथि 16 फरवरी तक बढ़ा बढ़ा दी थी। आवेदन अधिक से अधिक आए, इसके लिए एक बार फिर पहले 19 फरवरी तथा अब 24 फरवरी तक तिथि बढ़ा दी गई है। भर्ती बोर्ड के चेयरमैन राजकुमार विश्वकर्मा ने बताया कि अधिक से अधिक अभ्यर्थी इन पदों के लिए आवेदन कर सकें, इसके लिए थी इसके लिए यहाँ पर तिथि बढ़ाई गई है। ठीक है, अगली दोस्तों जब यहाँ पर खबर निकल कर आ रही है, सभी को पता होगा कि जो आईएएस के आठ सौ छियानवे पदों पर भर्ती के लिए यहाँ पर आवेदन आ चुके हैं और जो आप आवेदन यहाँ पर करना चाहते हैं वो इस परीक्षा के लिए आवेदन यहाँ पर कर सकते हैं। तो देख लेते हैं यहाँ पर आईएएस अफसर के आठ सौ छियानवे पदों पर भर्ती के लिए आवेदन की प्रक्रिया मंगलवार से शुरू हो गई है। संघ लोक सेवा यानी कि यूपीएससी ने नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी करते हुए सिविल सेवा परीक्षा के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं। आवेदन की जो अंतिम तिथि यहाँ पर रहने वाली है वो है 18 मार्च। इस बार आठ सौ छियानवे पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगे गए हैं, जिसमें उनतालीस पद विभिन्न प्रकार के दिव्यांगजनों के लिए हैं। पिछली बार सात सौ बयासी पदों पर भर्ती हुई थी, इस बार 114 पद यहाँ पर बढ़े हैं। प्रारंभिक परीक्षा 2 जून को यहाँ पर प्रस्तावित है। प्रारंभिक परीक्षा देश भर के बहत्तर जिलों में होगी, जिसमें प्रयागराज भी शामिल है। वहीं मुख्य परीक्षा 20 सितंबर को प्रस्तावित है, जो 24 जिलों में होगी और इसमें भी प्रयागराज को शामिल किया गया है। इस बार चर्चा चल रही थी कि परीक्षा में शामिल होने के लिए आयु सीमा में कटौती की जा सकती है, लेकिन नोटिफिकेशन जारी होने के बाद स्पष्ट हो गया है कि इसमें कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। ठीक है, अगली दोस्तों यहाँ पर जो खबर निकल कर आई वह आ रही है टीजीटी परीक्षा 8 और 9 मार्च को। तो ये खबर यहाँ पर निकल आ रही है, जो टीजीटी परीक्षा ये 8 और 9 मार्च को संपन्न की जाएगी। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की ओर से प्रशिक्षित स्नातक संवर्ग टीजीटी 2016 की परीक्षा 8 और 9 मार्च को होगी। इसके लिए राजधानी में 27 केंद्र बनाए गए हैं। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के उप सचिव नवल किशोर ने सेंटर्स की फाइनल सूची डीआईओएस डॉक्टर मुकेश कुमार सिंह को भेज दी है। राजधानी में दो दिन तक दो पाली में परीक्षाएँ चलेंगी। ठीक है, आठ मार्च को पहली पाली में सत्ताईस केंद्रों पर चौदह हज़ार दो सौ बाईस अभ्यर्थी परीक्षा देंगे, जबकि दूसरी पाली में पच्चीस केंद्रों पर तेरह हज़ार छत्तीस अभ्यर्थी यहाँ पर शामिल होंगे। इसी तरह नौ मार्च को पहली पाली में सुबह सत्ताईस केंद्रों पर चौदह हज़ार दो सौ सत्तानवे और दूसरी पाली में पच्चीस केंद्रों पर तेरह हज़ार एक सौ सैंतालीस अभ्यर्थी परीक्षा यहाँ पर देंगे। तो ये हैं दोस्तों आज की कुछ महत्वपूर्ण खबरें। इसी तरह की खबरें पाने के लिए आप लोग हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और <clears throat> अपने दोस्तों के साथ इन वीडियोस को जरूर शेयर करें। तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ, अब तक के लिए thanks for watching.